नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel iconic India में। और दोस्तों आज की इस वीडियो का टाइटल और थंबनेल आपने देख लिया है किस तरह का है, वो है Scam Alert से रिलेटेड। काफ़ी दिन से कुछ मुझे मैसेज आ रहे हैं और मैं लगातार देख रहा हूं क्या इस तरह के कुछ मैसेज आ रहे हैं मेरे पास, जिसमें अलग-अलग तरह की मुझसे आ, मेरे चैनल पर इस तरह के कमेंट्स किए जा रहे हैं, क्या एटीएम कार्ड डिटेल, इस तरह के कुछ कमेंट्स मैं आपको दिखाना चाहूँगा, फिर आगे बात करूँगा इस बारे में क्या मैं आज के इस वीडियो में क्या आपको समझाना चाह रहा हूँ। मुकेश ने लिखा है, देख सकते हो, हाय रवि भाई गुड मॉर्निंग, मैं मुकेश राजस्थान से हूँ, मुझे आपके नेम से कॉल आया था कि मैं रवि बोल रहा हूँ iconic India से, मुझे आपके कॉइन चाहिए और दस हज़ार एडवांस देने को बोल रहे थे, एटीएम डिटेल मांग रहे थे। मैंने कहा आपका ईमेल मेरे आईडी मेरे पास है, उस पर कांटेक्ट करो, तो फ़ोन काट दिया। यानी मुकेश ने मेरी वो वीडियो देखी है जिसमें मैंने बताया है कि मैं सिर्फ ईमेल पर ही संपर्क करता हूँ। अगर आप मेरे चैनल के अबाउट सेक्शन में जाकर देखेंगे तो मैंने अपनी ईमेल आईडी दी है, मैं ऐसे किसी को कॉल नहीं करता हूँ, पहली बात ये। और मैंने आपको काफ़ी बार समझाया है क्या कमेंट्स में अपना मोबाइल नंबर ना दें। कमेंट्स में आप अपना मोबाइल नंबर देंगे, पब्लिकली करेंगे, तो जो Fraud लोग होते हैं, जो ऐसा एक गैंग होता है जो सक्रिय रहता है हमेशा सोशल मीडिया पर, वो उनका काम ही यही होता है क्या वो कॉल करें और ऐसे लोगों से मतलब पैसे ठगने की पूरी कोशिश करते हैं। एक कमेंट और देखें आप, अब <clears throat> एक कमेंट आप ये देखिए, ठाकुर वर्मा ने लिखा है, रवि सर आप भी इस व्यापार में कमाने ही आए हैं, फिर आप अपना व्यक्तिगत नंबर क्यों नहीं देते? आपकी कंपनी के नाम से चोरों का कॉल आता है जो पहले एटीएम कार्ड का फोटो मांगते हैं। मैं उम्मीद के साथ अपना व्हाट्सएप नंबर दे रहा हूं कि आप अपना व्हाट्सएप नंबर देंगे। एक कमेंट और क्या है इन्होंने नीचे, ये देख सकते हैं, इन्होंने अपना व्हाट्सएप नंबर दिया है। पहले तो इन्होंने कमेंट ये किया है क्या चोरों का कॉल आता है इनके पास, फिर उन्होंने दोबारा अपना मोबाइल नंबर दे दिया है। तो अब इसमें गलती किसकी है? अपना आप मोबाइल नंबर जब पब्लिकली करेंगे, मैंने अपनी वीडियो में, पिछली वीडियो में जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर्स हैं वो समझते हैं इस बात को, क्या मैंने मना किया हुआ है कमेंट्स में मोबाइल नंबर देने को। तो पहले तो इस तरह का कमेंट करते हैं, फिर उसी कमेंट में दूसरा कमेंट करके अपना मोबाइल नंबर भी देते हैं। जब आप अपना मोबाइल नंबर पब्लिकली करेंगे तो आपको तो कोई भी कॉल कर सकता है ना, फिर मेरे नाम से, किसी और के नाम से। और ऐसे जो इंटरनेट पर जो Fraud गैंग जो सक्रिय है वो हमेशा ही इस तरह की तलाश में रहते हैं, क्या कौन उनके झांसे में आ जाए, कौन बेवकूफ़ बन जाए, समझ रहे हैं आप दोस्तों। है तो सेम ऐसा ही यहाँ पर हो रहा है। तो पहली बात ये, क्या जिस व्यक्ति को आप नहीं जानते हैं, जिसको आपने नहीं देखा है, तो आप अपने कार्ड एटीएम डिटेल कैसे दे सकते हैं?
ATM pin number, card detail mostly हर व्यक्ति को पता होता है कि ये पर्सनल डिटेल है जो किसी के साथ शेयर नहीं करनी है। बैंक भी मना करता है। पहली बात, मेरी बात तो बहुत दूर की बात है, जब आपको ये पिन डिटेल कार्ड नंबर मिलते हैं तो बैंक की तरफ से निर्देश होते हैं कि ये गोपनीय है, ये डिटेल आपको अब किसी भी दूसरे व्यक्ति के साथ शेयर नहीं करनी है। तो जब आप एटीएम कार्ड धारक है, एटीएम रखते हैं आप अपने पास, और इतना सारी चीज़ें होने के बावजूद भी आप किसी ऐसे अनजान व्यक्ति को जिसको आप कभी जानते ही नहीं है, उसको एटीएम कार्ड नंबर ये सब दे देते हैं। जो लोग दे देते हैं, जो उनके झांसे में आ जाते हैं, वो Fraud का शिकार होते हैं। फिर उसमें किसी की कोई गलती नहीं है, सिर्फ उस व्यक्ति की गलती है, क्योंकि जब वो किसी को, उस व्यक्ति को जानता ही नहीं है, जिसने उस व्यक्ति को देखा ही नहीं है कभी, उसको कैसे अपनी पर्सनल डिटेल, कार्ड डिटेल दे सकता है वो? सिर्फ एक लालच में आकर कि जिस व्यक्ति को कभी जानता ही नहीं है वो, और वो उसको लाखों रुपए का लालच दे रहा है। लालच में आकर ही इंसान ऐसा गलत कदम उठाता है हमेशा। जब सामने से लालच मिलता है तो इंसान ऐसा गलत कदम उठाता है। उनकी तरफ से लालच दिया जाता है, आप उस लालच में फंसकर अपनी पर्सनल डिटेल दे देते हो और फिर आपको नुकसान उठाना पड़ता है। है जब आप अपना कमेंट में मोबाइल नंबर दे रहे हैं, अब आप मुझसे नंबर मांगते हैं। अब आप ये सोचिए, अगर आप मेरी जगह होते तो शायद आप इस चीज़ को समझ सकते। क्या अगर मैं वीडियो में मोबाइल नंबर अपना दे दूं या कमेंट में अपना मोबाइल नंबर दे दूं तो आपके पास तो शायद एक या दो कॉल आई है, मेरे पास हज़ारों इस तरह की कॉल आएंगे। आपको पता है, जिसमें Fraud लोग भी होंगे, बहुत सारे सब्सक्राइबर्स भी होंगे जो जानकारी चाहना चाहते हैं। बहुत सारी मेरी वीडियोस में मेरा मोबाइल नंबर भी लीक है और सब्सक्राइबर्स बहुत सारे ऐसे हैं जो बारह एक बजे दो बजे रात को फ़ोन कर देते हैं, टाइम नहीं देखते हैं। अब उनको तो खैर मैं देखो कुछ नहीं कह सकता हूँ, लेकिन हर चीज़ का एक टाइम होता है, तो इसलिए मैंने उन वीडियो में से और उन कमेंट्स में से भी अपना मोबाइल नंबर हटाया है। अब इस तरह के जो कमेंट्स आए हैं मुझे, तो सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए, मैं अपने नाम से या मेरे नाम से अगर कोई आपको फ़ोन करता है तो आप उनसे बात ना करें, उनको ब्लॉक करें उन नंबरों को। और मेरे से अगर आपको बात करनी है तो डिस्क्रिप्शन में मेरी ईमेल आईडी है सिर्फ, और ये मेरे चैनल के अबाउट सेक्शन में भी है, सिर्फ इससे मुझसे आप Quarries कर सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर भी आपको मेरी ईमेल पर ही मिलेगा। जब मुझे लगेगा कि आप मेरा मोबाइल नंबर चाहते हैं या और अधिक जानकारी चाहते हैं Coins एंड currency से रिलेटेड, कैसे Coins का कलेक्शन करना है, उस तरह के। अब पाँच रुपये के माता वैष्णो देवी के सिक्के आपको बेचने हैं या ट्रैक्टर वाले नोट आपको बेचने हैं और उसके लिए आप मेरा मोबाइल नंबर मांग रहे हैं, तो ये तो फिर सही नहीं है ना, क्योंकि ना ये सिक्के बिकते हैं और ना इन सिक्कों से आपको कुछ होने वाला है, और मुझे आप इन सिक्कों से या नोट से रिलेटेड फ़ोन करेंगे तो तब भी आपका कुछ नहीं होने वाला है। तो सबसे पहले इस तरह के जो कमेंट है, मैं शायद इस टॉपिक पर मैं लास्ट ये वीडियो बना रहा हूँ, इसके बाद मैं नहीं बनाऊंगा। और ये फिर आप अपने हिसाब से हैंडल करना, जो भी ये लोग इस तरह के कमेंट करते हैं, क्या मेरे नाम से कॉल आ रही है, ये आ रही है, वो आ रही है, तो कमेंट में मोबाइल नंबर दोगे तो कोई भी फ़ोन करेगा। यूट्यूब पर कुछ फर्जी चैनल भी है Coins एंड currency से रिलेटेड। आप जाकर उनकी वीडियो भी देखते हो, पता है आपको, उनकी वीडियो देखते हो, उनके भी कमेंट में आप अपना मोबाइल नंबर देते हो, फिर वही लोग आपको फ़ोन करते हैं। समझ रहे हैं आप? हर फील्ड में आपको ओरिजिनल और डुप्लीकेट लोग ज़रूर मिलेंगे। यूट्यूब पर कुछ ओरिजिनल चैनल भी है और ज़्यादातर फेक चैनल है। ये आपको अपने आ, खुद से डिसाइड करना है कि ये जो आपको जानकारी दी जा रही है क्या ये सही है या गलत है। क्या कोई पाँच रुपये का सिक्का सात लाख दस लाख रुपए में मिल बिक सकता है? क्या कोई मोंटेक सिंह आहलूवालिया का नोट पाँच दस लाख रुपए में बिक सकता है? ये आपको अपने दिमाग और बुद्धि से सोचना है कि जो सिक्के नोट आपके पास इतने ज़्यादा अवेलेबल हैं वो कैसे आपको लाखों रुपए दे सकते हैं। ये सोचने वाली बात है। लाखों रुपए में Coins और नोट बिकते हैं, बट वो अलग तरह के होते हैं, वो एक्सट्रीमली रेयर होते हैं, जिनकी मिंटेज लो है या जिनमें कुछ ऐसी खास बातें हैं जो बाकी सिक्के और नोटों में नहीं है। तो ऐसे Scam से बचना है आपको। इस टॉपिक पर मैं लास्ट वीडियो बना रहा हूँ। ये ये आपको अपने हिसाब से हैंडल करना है। कमेंट में मोबाइल नंबर नहीं देंगे तो फिर कॉल आपको कहाँ से आएगी? सबसे बड़ा प्रश्न ये है। जब खुद ही आप अपना मोबाइल नंबर पब्लिकली कर देंगे तो जो ऐसे Fraud लोग होते हैं तो वो तो इसी चक्कर में बैठे रहते हैं हमेशा इंटरनेट पर, और वो बहुत सारे ऐसे कमेंट्सों को देखते रहते हैं और उनको फ़ोन करते हैं, फिर देखते हैं, वो ये देखते हैं कि कौन हमारे झांसे में आएगा, और कुछ लोग आ भी जाते हैं और वो फिर Fraud का और उनको नुकसान उठाना पड़ता है। तो आपको ये अच्छे से अपने दिमाग से सोचना है क्या मोबाइल नंबर देना है नहीं देना है। मुझसे बात करनी है मेरी ईमेल पर बात करें। ईमेल आईडी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। सिर्फ और सिर्फ मेरे ईमेल पर ही संपर्क करें मुझसे। आज की इस वीडियो को मैं ख़त्म करता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।